ओम गण गणपति नमः। इक्कीस january दो हज़ार बाईस को संकट चौथ का पवित्र व्रत रखा जाएगा। यह व्रत माताएं अपने बच्चों की लाइफ में आने वाली प्रॉब्लम्स यानी विघ्न को हरने के लिए विघ्नहर्ता यानी कि गणेश जी से करती हैं। वैसे तो साल में बारह संकट चौथ पड़ती है, परंतु माघ महीने की कृष्ण पक्ष की चतुर्थी तिथि को जो संकट चौथ पड़ता है इसका एक विशेष महत्व है। इस व्रत का एक नाम भालचंद्र स्वरूप भी कहा जाता है, यानी कि आज के दिन जो गणेश जी की पूजा होती है वो भालचंद्र स्वरूप की होती है। भाल मीन्स मस्तिष्क और चंद्रमा मीन्स चंद्रदेव, यानी कि ऐसी मान्यता है कि आज के दिन गणेश जी ने अपने मस्तिष्क पे चंद्रमा धारण किया होता है, इसीलिए आज जो गणेश जी का जो स्वरूप का दर्शन किया जाता है वो गणेश जी के मस्तिष्क पे चंद्रमा विराजमान होता है। माताएं जो व्रत रख रही होती हैं वो आज के दिन इस स्वरूप का ही ध्यान करती हैं। इसका एक नाम, आज के संकट चौथ का एक नाम जो है तिलकूट चौथ भी कहा जाता है। इसमें तिल का विशेष, क्योंकि आज का जो व्रत रखा जाता है इसमें तिल का खास विशेष महत्व है। जो माताएं व्रत रख रही होती हैं वह व्रत उठ रखने वाले दिन सुबह जल्दी उठती हैं, नहा धो के निवित्र होके व्रत का संकल्प धारण करती हैं और संकल्प लेने के बाद गणेश जी का ध्यान करती हैं। संपूर्ण दिन ही ओम गण गणपति नमः का जाप करती रहती हैं। शाम के वक्त जब चंद्रमा निकलता है तो चंद्रमा को अर्घ देती हैं। उस समय जब अर्घ दिया जाता है उस समय एक टोकरी ली जाती है। उस टोकरी में अमरूद हो गया, तिल का लड्डू हो गया, इक हो गया, शकरकंदी हो गया, गुड़ हो गया, घी हो गया, इसको जो है रखती हैं और उसको एक लाल कपड़े से ढक देती हैं और रात भर गणेश जी के चरणों में रख देती हैं। ऐसी मान्यता है कि जब आज के दिन गणेश जी और चंद्रमा को मिला के एक्चुअली पूजा की जाती है तो दिन भर तो गणेश जी का ध्यान किया जाता है और शाम को जो ये टोकरी बनाई जाती है इसे जो है गणेश जी के चरणों में रख दिया जाता है और रात भर चंद्रमा की ऊर्जा उसके अंदर आती है। तब अगले दिन जब मॉर्निंग में वो उसी जो नैवेद्य बनाया होता है इसे जो है बच्चे जो हैं, जिन बच्चों के लिए माताएं व्रत रख रही होती हैं, उसे माँ की झोली में देते हैं और फिर माता वो सब में प्रसाद स्वरूप बांट देती हैं। जिस समय व्रत किया जाता है उस दिन सुबह गणेश जी का ध्यान किया जाता है, गणेश जी को सिंदूर चढ़ाया जाता है। लाल फूल फूल जो होना चाहिए वो गुड़हल का हो तो विश फूल बहुत प्रिय है, लेकिन नहीं तो लाल फूल चढ़ा दीजिए और धूप बत्ती ज़रूर चढ़ाइए।
गणेश जी के चरणों में एक लोटा जल का भरा हुआ रख देना चाहिए, क्योंकि ये संकल्प स्वरूप होता है कि आप व्रत रख रही हैं। दिन भर गणेश जी का ध्यान करना चाहिए। जो माताएं व्रत रख रही हैं वो हो सके तो संपूर्ण दिन लाल वस्त्र धारण करें। शाम को जब चंद्रमा निकल आता है तो चंद्रमा को अर्घ दिया जाता है और उसके बाद फलाहार किया जाता है। अगले दिन सुबह उठने के बाद नहा धो के तब व्रत का पारण किया जाता है। आज के दिन गणेश जी के साथ माँ गौरा की पूजा भी अवश्य की जाती है, क्योंकि माँ गौरा पार्वती माँ का रूप होता है और माँ और पुत्र का ये व्रत है, इसीलिए माताएं जो है पुत्र के लिए रखती हैं। इसलिए आज के दिन माँ गौरा और गणेश जी की पूजा की जाती है, जिससे कि बच्चे की लंबी उम्र आए, उसकी लाइफ में आने वाली सारी प्रॉब्लम्स जो है ख़त्म हो। आशा करती हूँ ऊपर वाले के कृपा दृष्टि आप सब पे बरसे। इन्हीं शुभकामनाओं के साथ मैं पंडित शिप्रा सदैव आपसे विदा लेती हूँ। ओम नमः शिवाय। शिव जी सदा सहाय। जय माता दी।